Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
टाटा मतलब रतन टाटा, नाम भी उनका, फोटो भी उनकी। मालिक जैसे थे लेकिन मालिक थे नहीं। टाटा की मालिक तो पेरेंट कंपनी टाटा संस भी नहीं है। रतन टाटा के जाने के बाद नोएल टाटा ने टाटा ट्रस्ट वाली जिम्मेदारी संभाली। टाटा का सिस्टम इतना पुराना और मजबूत रहा कि ये सवाल नहीं है कि टाटा ट्रस्ट या टाटा संस या टाटा की कंपनियों का क्या होगा,सवाल ये है कि रतन टाटा की संपत्ति का क्या होगा। रतन टाटा अपने पीछे 7,900 करोड़ की बड़ी संपत्ति छोड़ गए हैं। रतन टाटा ने अपना परिवार नहीं बनाया, शादी नहीं की, पत्नी या बच्चे नहीं हैं। टाटा में एक्टिव रोल में रहे सौतेले भाई नोएल टाटा को टाटा ट्रस्ट की कमान मिली है, लेकिन रतन टाटा की 7900 करोड़ की संपत्ति रही। जीवन भर रतन टाटा कैलकुलेटेड रहे, जाने के बाद किसी विवाद की गुंजाइश छोड़ी नहीं। जीते जी वसीयत लिख कर गए, ये भी लिख गए कि वसीयत लागू कैसे होगी, किसके ऊपर लागू कराने की जिम्मेदारी होगी। वसीयत में रतन टाटा की ख्वाहिशें लिखी हैं, चारों लोग उन्हीं ख्वाहिशों को पूरा करेंगे। हालांकि वसीयत की डिटेल्स अभी प्राइवेट रखी गई हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक रतन टाटा ने चार लोगों पर वसीयत लागू कराने की जिम्मेदारी सौंपी है। इन चारों लोगों में सौतेले भाई नोएल टाटा या जिमी टाटा शामिल नहीं हैं, लेकिन दो सौतेली बहनें शामिल हैं। चारों रतन टाटा की उस संपत्ति को मैनेज करेंगे जो वसीयत में किसी के नाम नहीं की गई है। ये चार लोग हैं वकील डेरियस खंबाटा, दोस्त महली मिस्त्री, दो छोटी सौतेली बहनें शिरीन जीजी भॉय और डियाना जीजी भॉय। जीजी भॉय सिस्टर्स रतन टाटा की मां सुनू कमीसारीट की बेटियां हैं। रतन टाटा की मां की दूसरी शादी सर जमशेदजी जीजी भॉय से हुई थी। सुनू रतन टाटा के पिता नवल टाटा की पहली पत्नी हैं। जब रतन टाटा सिर्फ 10 के थे तब नवल और सुनू का तलाक हो गया था। सिमोन टाटा से नवल टाटा ने दूसरी शादी की थी। महली मिस्त्री रतन टाटा के पुराने भरोसेमंद और सर दोराबजी टाटा ट्रस्ट और सर रतन टाटा ट्रस्ट के बोर्ड में ट्रस्टी रहे। महली मिस्त्री टाटा संस के पूर्व चेयरमैन साइरस मिस्त्री के चचेरे भाई हैं। महली मिस्त्री पारिवारिक कंपनी शपोरजी पलोनजी ग्रुप की कई कंपनियों के बोर्ड में हैं। 2022 में महली मिस्त्री को टाटा के दोनों ट्रस्टों में शामिल किया गया था। जब साइरस मिस्त्री को टाटा से बाहर किया गया था तब महली मिस्त्री रतन टाटा के साथ थे, न कि साइरस के साथ। रतन टाटा की तबीयत खराब होने से लेकर अंत समय महली लगातार साथ रहे।
एडवोकेट खंबाटा टाटा के दो ट्रस्टी में ट्रस्टी रहे। 2016 में ट्रस्टीशिप छोड़ दी थी। ऐसा कहा जा रहा है कि उन्होंने रतन टाटा की वसीयत तैयार कराई, लेकिन खंबाटा ने इकोनॉमिक टाइम्स से कहा कि उन्होंने वसीयत तैयार नहीं कराई। उन्हें तो इसके बारे में पता ही तब चला जब रतन टाटा नहीं रहे। टाटा संस में रतन टाटा की महज शून्य पॉइंट आठ तीन परसेंट हिस्सेदारी थी। उनके पास अपना जो भी था उसका ज्यादातर हिस्सा इसी हिस्सेदारी के कारण था। चूंकि उनकी वसीयत के डिटेल्स सार्वजनिक नहीं हुए हैं, इसीलिए ठीक-ठाक पता नहीं कि कुल कितनी संपत्ति रतन टाटा के नाम थी। 7,900 करोड़ का डेटा अगस्त में जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट के हिसाब से रहा था। रतन टाटा कभी देश के टॉप 5, टॉप 10 या टॉप 50 या टॉप 100 अमीरों की लिस्ट में भी नहीं आए। हुरुन इंडिया रिच लिस्ट के मुताबिक अमीरों की लिस्ट में रतन टाटा का नंबर साढ़े तीन सौ था। जमशेद जी टाटा ने खुद ये व्यवस्था बनाई थी कि टाटा संस जो कुछ भी कमाएगा उसका ज्यादातर हिस्सा टाटा ट्रस्ट को दान में जाएगा। तब से टाटा ट्रस्ट ने बड़ी रकम दान परोपकार में लगाया। रतन टाटा ने व्यवस्था बनाए रखी। कहा जा रहा है कि वसीयत में उनकी ख्वाहिशें भी परोपकार दान को लेकर हो सकती हैं। अब तक जितनी जानकारी मिली है उसके हिसाब से रतन टाटा के पास दो ही घर थे। मुंबई के कोलाबा में बख्तावर बंगला जिसमें रहते थे, अलीबाग में एक हॉलिडे होम बनाया था। ये थोड़ी हैरान करने वाली बात ये कि टाटा का इतना बड़ा अंपायर संभालने और बड़ा करने के बाद भी रतन टाटा ने खुद स्टार्टअप और नई जमाने की करीब 25 कंपनियों में इन्वेस्ट किया था। ओला, पेटीएम, ट्रैक्सन, फर्स्ट क्राई, ब्लूस्टोन, कार देखो, कैश करो, अर्बन कंपनी, अपर स्टॉक्स जैसे बिजनेस में है जिसमें टाटा नहीं है। टाटा भी ऐसा कर सकता था, लेकिन कॉपी करने की बजाय उन्होंने इन्हीं कंपनियों को बड़ा करने के लिए अपने नाम और पैसे की मदद की। R N T associates private limited के जरिए उन्होंने एक सौ छियासी करोड़ रुपए का निवेश किया था। वसीयत खुलने के बाद पता चलेगा कि रतन टाटा की संपत्ति, इन्वेस्टमेंट का क्या भविष्य होगा। आपका इस पूरी रिपोर्ट पर क्या कुछ कहना है, आप कमेंट्स में लिखकर अपनी राय जरूर दें और देखते रहिए News Tak.